सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को नए नए टाइप के नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Normaxin RT tablet के बारे में। इस टैबलेट के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है और कैसे आपको जो है ये ख़रीदना है और क्या प्राइस है, सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो देखिए, सबसे पहले प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो फिफ्टी फोर रुपीज़ में एक स्ट्रिप आती है जिसके अंदर आपको दस टैबलेट मिलेंगी। तो ये कैप्सूल फॉर्म में भी आती है, तो दोनों का सेम प्राइस है। कैप्सूल लेते हो तो एक स्ट्रिप में वो भी दस कैप्सूल मिलेंगी। और ये जो है systopic लैब वालों की है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। तो इधर देखिए प्राइस जो है समय के अनुसार इंक्रीज़ होता रहता है। तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको खरीद सकते हो। और इसको डॉक्टर की सलाह से लें तो बेहतर रहता है या बेहतर रहेगा। अब हम बात करें इस Normaxin RT tablet में क्या क्या कंपोजिशन है, मतलब इसके अंदर क्या क्या मिलता है। तो देखिए इसमें मिलेगा आपको क्लोरडाइज़पॉक्साइड जो कि होता है इसमें फाइव एम जी में। इसके अलावा इसमें मिलेगा क्लिडिनियम जो कि टू पॉइंट फाइव एम जी में रहेगा। इसके अलावा इसमें मिलेगा डाइसाइक्लोमाइन जो कि रहेगा टेन एम जी में। और इसके अलावा इसमें रहेगा रेप्रोजोल जो कि टेन एम जी में रहेगा ये भी। तो ये चार इंग्रेडिएंट्स जो है इस Normaxin RT tablet में रहते हैं। अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करें तो देखिए, अगर आपको ibs की प्रॉब्लम है, मतलब बार बार टॉयलेट जाने की प्रॉब्लम है, या फिर आप जैसे कुछ भी खाते हैं तो उसके थोड़ी देर बाद ही आपको टॉयलेट जाना पड़ता है, तो उस कंडीशन में ibs में इसको लिया जाता है। या फिर आपका पेट जो है दुखता है, इनडाइजेशन की शिकायत है, या फिर जो है पेट में ऐंठन होती है, मरोड़ होती है, पेट फूलता है, या फिर दस्त लगते हैं, या फिर आपको कब्ज़ की परेशानी है, तो इन सारी कंडीशन में जो है Normaxin RT कैप्सूल जो है या टैबलेट फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा आपको गैस ज़्यादा बनती है या फिर एसिडिटी होती है, या फिर जो आपका पेट दुखता है ना अपर पार्ट, मतलब जो पेट का ऊपरी हिस्सा दुखता है, तो कई बार जो है एसिडिटी के कारण भी दुखता है, तो एसिडिटी के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। या फिर सीने में जलन होती है, देखिए एसिडिटी होगी ना तो आपको सीने में जलन भी हो सकती है। कई लोग ये सोचते हैं कि भाई सीने में दर्द हो रहा है, लेकिन वो कई बार एसिडिटी होती है, हार्ट बर्न जिसको कहते हैं, सीने में जलन होता है। इसके अलावा जैसे कि मैंने बताया इनडाइजेशन, अगर खाना सही तरीके से नहीं पचता है तो उसको पचाने का काम भी करता है। तो अगर आपको एसिडिटी की शिकायत है तो देखिए इनडाइजेशन की शिकायत भी हो सकती है। इसके अलावा पेप्टिक अल्सर में भी फ़ायदेमंद होता है, या फिर गॉल ब्लेडर का ऑपरेशन हुआ है जिसको पित्त बोलते हैं, कई बार गॉल ब्लेडर में स्टोन आ जाता है तो गॉल ब्लेडर निकालना भी पड़ता है, ऑपरेशन होता है, तो उस कंडीशन में भी जो है Normaxin RT tablet ली जाती है या फिर डॉक्टर देते हैं। तो इधर आपको इसके फ़ायदे के बारे में पता लग गया। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। तो देखिए एक टैबलेट आपको जो है सुबह लेनी है और खाली पेट लेनी है।
अब मतलब कुछ भी खाने के आधे से 45 मिनट पहले इसको ले लेना है सुबह। इसके अलावा अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इसको उस कंडीशन में दो बार भी ले सकते हैं। तो जैसे दूसरी बार आप शाम को ले रहे हैं या रात में ले रहे हैं तो उसके लिए भी जो है आपको खाने के आधे से 45 मिनट पहले, मतलब आधे घंटे से 45 मिनट पहले इसको लेना है। हालांकि जनरली इसको सुबह के टाइम ही लिया जाता है, एक टाइम ही लिया जाता है, लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो उस कंडीशन में इसको दो बार भी ले सकते हैं। लेकिन उसके लिए जो है एक बार आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा, डॉक्टर से सलाह लेनी पड़ेगी, क्योंकि आपको क्या समस्या है, क्या बीमारी है, तो वो डॉक्टर को आपको बताना पड़ेगा। अब देखिए इसको मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है और प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी को भी बिना गायनेकोलॉजिस्ट से सलाह करे बिना इसको नहीं लेना है। अब हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए जैसे कि नोजिया टाइप लग सकता है, आपको ऐसा लगता है कि उल्टी जैसी आ रही है, या फिर आपका हेडेक हो सकता है, मुंह सूख सकता है, आपको वीकनेस लग सकती है, तो उस कंडीशन में इसको ना लें। अगर ऐसा होता है तो आप इस मेडिसिन को लेना बंद करें और डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई लीवर की परेशानी है या किडनी से रिलेटेड कोई बीमारी है तो उस कंडीशन में भी आपको नहीं लेना है, डॉक्टर से सलाह करके ही लेना है। और हम बात करें कोई दूसरी मेडिसिन आप पहले से ले रहे हैं तो देखिए कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं तो उसको ले सकते हैं, लेकिन पहले से कोई एंटासिड या कोई एसिलॉक टाइप की ले रहे हैं तो वो नहीं लेना है, क्योंकि ये भी जो है एक प्रकार से एंटासिड या एसिलॉक की तरह ही काम करती है। तो उस कंडीशन में आप डॉक्टर से सलाह करें तो बेहतर रहेगा। हाँ, कोई दूसरी मेडिसिन आपकी चल रही है तो वो बिल्कुल ले सकते हैं। अब कब तक लेना है तो ये भी डिपेंड करता है कि आपको कितनी बड़ी समस्या है। हालांकि इसको पंद्रह दिन तक ले सकते हैं, लेकिन पंद्रह दिन से ज़्यादा नहीं लेना है। वो फिर कंडीशन पे ही डिपेंड करता है, डॉक्टर से सलाह लेनी पड़ेगी। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो लंबे समय तक भी लिया जा सकता है इसको, लेकिन एक जो जनरल डोज बताऊँ तो पंद्रह दिन के इसके होते हैं। अब रिजल्ट के बारे में बात करें तो रिजल्ट आपको एक ही दो दिन में मिल जाएगा, मतलब एक से दो दिन में ही आपको फ़र्क नज़र आने लगेगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Normaxin RT tablet लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, जंक फूड नहीं खाना है, मसाले वाला खाना नहीं खाना है, फ्राई मीठा ये सब नहीं खाना है, और ये जो है हेल्थ के लिए भी अच्छे नहीं होते हैं। तो देखिए आप जो है अगर लाइट डाइट ले तो काफ़ी अच्छा रहेगा, आपका पेट भी सही रहेगा और साथ में आप ये Normaxin RT tablet भी ले रहे हो। अब देखिए खाने में जो है फाइबर शामिल करिए, फाइबर वाला खाना खाइए, सलाद खाइए या फ्रूट्स, और जो फ्रूट्स का जो रस होता है वो पी सकते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो फ्रूट्स ना लें, फ्रूट्स का जूस भी ना पिएँ, और इसके अलावा पानी भी ज़्यादा पिए। कई लोग पानी कम पीते हैं तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। दोस्तों अगर आप ये मेरी एडवाइस फॉलो करोगे तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा इस Normaxin RT tablet का या फिर Normaxin RT capsule का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा। और अभी कोई डाउट है इस मेडिसिन को लेकर तो आप कमेंट द्वारा मुझसे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ से रिलेटेड, जो कि मैं डेली लाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.